जय हिंद। Viewers, CAPF Central Armed Police Forces के notification 2021 की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जानेंगे। मेरे बारे में ये notification की मेन पेज 15 अप्रैल 21 का ये notification है। इसमें जो last date for submission of application, last date जो है फॉर्म अप्लाई करने का online form, that is fifth May. How to apply, तो इसमें बहुत कुछ नहीं है, सिंपल है, ऑनलाइन ओनली। इस वेबसाइट पे जाके UPSC के ये एक फोटो आईडी आपके पास होनी चाहिए, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन अपलोड करते समय आपको उसकी स्कैन कॉपी जो है, स्कैन कॉपी फोटो आईडी की अपलोड करनी होगी, जो कि फ्यूचर रेफरेंस में जरूरत पड़ता रहेगा। देन ये ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट फिफ्थ मई 21 शाम को 6 बजे तक zero six zero zero P M, eighteen hundred जिसको बोलते हैं, रेलवे का टाइमिंग है ये। Then online application can be withdrawn. यदि आप चाहते हैं फॉर्म भरने के बाद आप चाहते हैं एग्जाम में न बैठें, इस एप्लीकेशन को कैंसिल करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन को, तो आप ट्वेल्थ मई 21 से लेके एटीन्थ मई तक के बीच में आप कभी भी शाम के 6 बजे तक कैंसिल कर सकते हैं। ध्यान रखेंगे, मतलब आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, कुछ इशू है तो आप इस डेट के बीच में आप इसको कैंसिल कर सकते हैं। इसके पहले जो विड्रॉन वाला ऑप्शन जो है अवेलेबल नहीं रहेगा इस डेट के पहले। फॉर्म अप्लाई होने के बाद जो एलिजिबल होंगे उनको एक e admission certificate, that is admit card के इक्विवेलेंट है एक तरह से, ये इशू किया जाएगा 3 वीक पहले एग्जाम के। एंड ये आपको ई इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक है, कोई बाई पोस्ट से आपको कोई भी एडमिट कार्ड या ई एडमिशन सर्टिफिकेट नहीं इशू होगा और उसको आपको डाउनलोड करना होगा इस वेबसाइट से, और इसलिए आपको वो एक वैलिड ईमेल आईडी भी देना है फॉर्म फिलअप करते समय, जो कि हर जगह होता है। देन फैसिलिटेशन काउंटर, ये मतलब बेसिकली सपोर्टिंग सेंटर है। यदि कुछ इशू हो रहा है आपको किसी भी चीज में, एप्लीकेशन में, कैंडिडेचर में, या वही एप्लीकेशन से रिलेटेड है, तो आप UPSC के जो फैसिलिटेशन सेंटर है, फैसिलिटी से ये फैसिलिटेशन बना हुआ है, जिसका मतलब आपको सुविधा दी जा रही है कि कुछ प्रॉब्लम होने पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है और ये timing. So number of vacancies viewers, जो टोटल वैकेंसी है वो 159 है। आपको मालूम होना चाहिए CAPF जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है, जिसको आप सिंपल में होम मिनिस्ट्री बोलते हैं। अमित शाह जी हैं अभी home minister. Then centres of examination, ये सब सेंटर है, आप अपनी सुविधा के अनुसार चूज कर सकते हैं। और एक और बात ध्यान रखेंगे, जो पहले अप्लाई करेगा उसको पहले अलॉट होगा, तो वो बात ध्यान रखेंगे, first come first service, first apply first allot. And then उसके बाद भी यदि कुछ इशू है तो वो कमीशन उनके पास, UPSC राइट है कि वो अपने डिस्क्रिप्शन पे अपनी सुविधा को देखते हुए वो उसको चेंज कर सकते हैं, जैसा सिचुएशन डिमांड करेगा। नॉर्मली सबको मिल जाता है जो उनके चॉइस वाले सेंटर्स हैं।
ये एलिजिबिलिटी कंडीशन, नेशनलिटी राष्ट्रीयता भारतीय, नेपालीज या भूटानीज, देन सेक्स के बारे में ये VACANCY जो है आपकी जो ये असिस्टेंट कमांडेंट CAPF में जो एंट्री है ये मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है। एज आप देख लीजिए, कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय हैं उनके लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए भी रिलैक्सेशन है, कई तरह की उसमें एज क्राइटेरिया रिलैक्सेशन के लिए। तो वो एक और चीज इसमें मेंशन है, जो टोटल रिलैक्सेशन होगा गवर्नमेंट सर्विस करने के लिए, so that is limited to five years only. Minimum education qualification एक बैचलर डिग्री, बीए, बीएससी, बीकॉम या कोई भी इक्विवेलेंट डिग्री है उसमें आप एप्लीकेबल हैं। देन QUALIFICATION को लेके कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, जो कैंडिडेट अभी एग्जाम में अपीयर हैं, may be BA, BSc, BCom final year का और रिजल्ट नहीं आया हुआ है, तो वो भी इस एग्जाम में अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते कि जब उनसे कहा जाएगा डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने के लिए तो वो प्रोड्यूस करें। देन नोट टू, ये एक एक्सेप्शनल केस है कि UPSC जो है यदि कोई आपके पास जो QUALIFICATION ऊपर जो मेंशन है, फोरगोइंग मतलब जो ऊपर QUALIFICATION मेंशन है ये ग्रेजुएशन का, तो वो यदि नहीं भी है तो भी UPSC अपना उनके पास एक अधिकार है जिसके वजह से वो किसी भी कैंडिडेट को बोल सकते हैं कि हाँ आप एलिजिबल है इसमें अप्लाई करने के लिए। ये एक एक्सेप्शनल केस है। देन कैंडिडेट जिनके पास प्रोफेशनल एंड टेक्निकल QUALIFICATION है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि कई सारे एग्जाम में होता है कि इक्विवेलेंट डिग्रियां होती हैं, फॉर एग्जांपल बीए बीएससी के लिए यदि वो ग्रेजुएट है तो बीटेक जी है वो भी इक्विवेलेंट है। कई सारे एग्जाम में बीबीए भी, मतलब जो ग्रेजुएशन डिग्री है, डिग्री है तो आप इक्विवेलेंट डिग्री है, प्रोफेशनल डिग्री, टेक्निकल डिग्री, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Then restriction on reappearance of candidate, तो यहाँ पे एक और बात है कि जो कैंडिडेट ऑलरेडी सिलेक्टेड हो गए हैं, पूरा फाइनल उनका हो गया, वो अप्लाई नहीं करेंगे। कई बार क्या होता है कि लोग BSF में जाते हैं और वो अपना प्रेफरेंस चेंज करना चाहते हैं एसएसबी में, तो ये सब चीजें अलाउ नहीं है क्योंकि री अपीयरेंस अलाउ नहीं है जो ऑलरेडी फाइनली सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। Then NCC B and C certificate holder है, वो एक डिजायरेबल QUALIFICATION है जो कि उनको रिटेन में नहीं लेकिन इंटरव्यू एंड पर्सनालिटी टेस्ट में उनको कंसीडर किया जाएगा, एक वेटेज दिया जाएगा। फीस के बारे में जनरल इंस्ट्रक्शन, फी फीमेल के लिए कोई फी नहीं है एंड एससी एसटी जो कैंडिडेट्स हैं वो मेल एंड फीमेल, फीमेल के लिए तो है ही नहीं, एससी एसटी जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी कोई फी नहीं है। बाकी जो दूसरे कैंडिडेट हैं बेसिकली मेल कैंडिडेट, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या जो भी जनरल कैंडिडेट, सबको 200 फी पे करना है। और ये पेमेंट का जो डेडलाइन उन्होंने दिया हुआ है एक्टिवेट डीएक्टिवेट हो जाएगा, दैट इज फोर्थ मई टू थ्री फाइव नाइन, रात को 12 बजे तक, ये फोर्थ मई तक। तो ध्यान से इसमें कई सारी चीजें हैं ऑफलाइन एंड ऑल, उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देन कोई फी नहीं है फीमेल कैंडिडेट के लिए और जो मेल है वो एससी एसटी के लिए कोई फी नहीं, बाकी सबको पे करना है।
कैसे अप्लाई करना है वो तो लिंक है UPSC की वेबसाइट पे, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ये सारी चीजें उसमें डिटेल में मेंशन है, ध्यान दीजिए। लास्ट डेट फॉर सबमिशन जैसा कि पहले ही बताया गया फिफ्थ में शाम को छह बजे तक। एक और बात, आप जो एप्लीकेशन विड्रॉ कर सकते हैं वो जैसा कि बताया है पहले ट्वेल्थ मई से लेके एटीन्थ मई तक शाम के छह बजे तक। इसके पहले ये लिंक एक्टिवेट नहीं होगा और उसके बाद भी नहीं, इस डेट के बाद में भी आप इसको विड्रॉ नहीं कर सकते। देन करस्पॉन्डेंस, जैसा कि बताया गया कि यदि कुछ ई एडमिशन सर्टिफिकेट में कुछ इशू है आपको तो आप ये कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ये यहाँ पे डिटेल दिया हुआ। इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको जो सारे आपकी जो कम्युनिकेशंस हो गए, यदि आप कुछ मेल भेज रहे हैं, कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, तो आप ये सारी चीजें अपने पास डिटेल रखें, किस एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन आईडी एंड ऑल, ये सब जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आ जाएगा। SYLLABUS ALLOCATION जो है आपकी MERIT के बाद, फॉर एग्जांपल एसएसबी या आईटीबीपी या CISF, CRPF जो भी है, वो एलोकेशन जो है वो आपकी MERIT पे होगी, जो कि रिटन प्लस इंटरव्यू टेस्ट में जो आप मार्क्स लेके आएंगे उसके बेस पे होगी। और उसके बाद आपके जो प्रेफरेंस, तो पहला क्राइटेरिया है MERIT, उसके बाद क्राइटेरिया है आपका प्रेफरेंस क्या है। सिलेक्शन प्रोसीजर, फॉर्म भरने के बाद e admission certificate that is admit card, उसके बाद आपको उसमें रिटन एग्जाम का डेट होगा। रिटन एग्जाम आपकी फिक्स है, ये एट्थ अगस्त 21 को होगा। अभी दो पेपर जैसा होता है, paper one general ability and intelligence 250 marks का, पेपर टू जो general studies essay and comprehension, ये डिस्क्रिप्टिव है 200 मार्क्स का। सारी चीजें ध्यान से पढ़ लीजिए। PHYSICAL STANDARD, शारीरिक मापदंड, आप देखने में कैसे हैं, आपकी हाइट कितनी है, आपका वेट कितना है, आपका एज कितना है, इन सारी चीजों को देखा जाता है PHYSICAL STANDARD में। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, शारीरिक दक्षता परीक्षा या पीएफटी फिटनेस टेस्ट जो है वो आपका होगा, तो उसमें ये मेंशन किया गया है 100 मीटर का रेस ये मेल के लिए 60 सेकंड में, फीमेल के लिए थोड़ा टाइम ज्यादा है, देन 800 मीटर टाइम इधर है। लॉन्ग जंप, लंबी कूद, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है notification में, JUMP, तो यहाँ पे ये लॉन्ग जंप हो गई, आपको यहाँ से यहाँ तक कुछ कूदना होता है, वो सारा डिटेल दिया हुआ है। शॉर्ट पुट जिसको बोलते हैं, एक वेट को लेके आपको यहाँ पे फेंकना होता है, उसका भी चांसेस दिया गया है कि कितने चांस में कितना मीटर होना चाहिए। Then interview and personality test, ये उन कैंडिडेट का होगा जो ऑलरेडी मेडिकल में क्वालिफाई है, मतलब रिटन पास किया, फिर पीएफटी पास किया, देन मेडिकल पास किया, तब जाके आपकी ये इंटरव्यू एंड पर्सनालिटी टेस्ट होगी। उसके बाद ये जो टेस्ट है वो that will be of 150 marks और उसके बाद ही आगे की कार्रवाई शुरू होगी। फाइनल सिलेक्शन और MERIT जो है वो आपकी रिटन एग्जाम एंड इंटरव्यू, ये दोनों पे डिसाइड होगा। देन जो SYLLABUS है, ये SYLLABUS सिंगुलर का प्लूरल है ये, तो इसमें जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस का पूरा ये SYLLABUS दिया हुआ है, कई सारे topic. Then next topic general studies, essay and comprehension का SYLLABUS दिया हुआ है। क्योंकि आपकी जो आंसर शीट इवेल्युएट होगी वो एक कंप्यूटराइज मशीन से होगी, तो इसलिए आपको अच्छे क्वालिटी का बॉल पेन यूज करना है।
Physical and MEDICAL STANDARD जो है वो मेन के लिए ये हाइट, चेस्ट आप देख सकते हैं, वेट, जिनको कंफ्यूजन है हाइट के अकॉर्डिंग वेट होगा एंड एज का भी फैक्टर है, उसका चार्ट अभी हम देखेंगे। एंड दोनों मेल एंड फीमेल के लिए दोनों थोड़ा डिफरेंट है। MEDICAL STANDARD ये आपकी eyesight, distant vision six by six, जो आपकी करेक्टेड विजन है, मतलब आप कुछ भी चश्मा पहनने के बाद फाइनली जो आपकी आँख है वो डिस्टेंट विजन, दूर वाली जो विजन है, दूर का यदि साफ नहीं दिखता है यदि, तो आपको चश्मे के साथ या और भी कोई करेक्शन के बाद आपकी सिक्स बाई सिक्स तक आनी चाहिए, और बहुत होगा थोड़ा सा रिलैक्सेशन और सिक्स बाई नाइन तक। और अदरवाइज जो आपकी बुरी आँख है बिना चश्मे के, बिना किसी सपोर्ट के, बिना किसी करेक्शन के, तो आप सिक्स बाई ट्वेल्व या सिक्स बाई नाइन तक चलेगा। Then near vision, near vision मतलब जिसको नजदीक के देखने में प्रॉब्लम है तो वो तो भाई बेटर आई, मतलब फाइनली जो आई है करेक्शन के साथ वो एन सिक्स पूरा होना चाहिए। और यदि खराब आँख है तो थोड़ा चलेगा, जो कि नॉर्मली एयरफोर्स नेवी में नहीं चलता, तो वो एन नाइन तक चलेगा। मतलब इसमें भी आपको रिलैक्सेशन है नियर विजन में। नॉर्मली सर्विसेज मिलिट्री में नियर विजन में, एयरफोर्स और नेवी स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ, तो वहां पर सेलर्स में, सोल्जर एंट्री में आपको या एयरमैन एंट्री में नियर विजन में कोई रिलैक्सेशन नहीं है, वो एन सिक्स ही होगा, better eye and worse eye. लेकिन यहाँ पे CAPF में चूंकि ऑफिसर्स कैडर की एंट्री है तो यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है, क्योंकि QUALIFICATION बड़ी है, इसमें ग्रेजुएशन है और आपकी एज भी है, तो यहाँ पे इस नजरिए से यहाँ पे थोड़ा रिलैक्सेशन है। यदि आपको six by six, six by twelve सारी चीजें समझ में नहीं आती तो मेरा एक वीडियो है आईसाइट के ऊपर, वैसे तो ये एनडीए के ऊपर है लेकिन इसमें सारी टेक्निकल इंफॉर्मेशन दी गई है जिसको आप देख सकते हैं। Then limits of refractive errors permitted, ये सारी चीजें इसमें सब एक्सप्लेन किया गया है, what is refractive error and myopia, hypermetropia, everything. Colour perception के बारे में भी इसमें बताया गया है, इशिहारा प्लेट के बारे में भी बताया गया है। लैसिक सर्जरी, लैसिक सर्जरी के बारे में इसमें इन्होंने बता-, बताया हुआ है कि ये जो प्रिस्क्राइब्ड क्राइटेरिया है, इस क्राइटेरिया के अंदर में आपकी लैसिक सर्जरी होती है, एज, ये बाकी जो टेक्निक, अ, ये मेडिकल टर्म है, इतना एम एम का होना चाहिए, सारी थिकनेस एंड ऑल, वो सब चीजें, वो जो आपका ऑपरेशन हुआ होगा उसमें मेंशन होगा सारी चीजें, तो उसके अकॉर्डिंग ही आप, अ, एलिजिबल हैं। And candidates must have completed six months after LASIK surgery, मतलब आपके ऑपरेशन के बाद सिक्स मंथ हो जाना चाहिए, वो आपके सर्टिफिकेट में मेंशन होगा CAPF की एंट्री के लिए। Then carrying angle, carrying angle का मतलब ये होता है कि आपका जो हाथ जब आप सीधा करके रखेंगे हॉरिजेंटल, तो उसमें आपकी एल्बो सीधी है कि नहीं उसका कुछ एंगल होता है। तो कई बार कुछ कैंडिडेट का यदि या तो बाय बर्थ या चोट लग जाने की वजह से, एक्सीडेंट की वजह से उनका हाथ टेढ़ा हो जाता है या टूट जाता है सिंपल में बोले तो, तो उसके बाद भी रिकवरी के बाद उनका ये हाथ टेढ़ा दिखता है। तो ये यहाँ पे जो परमिसेबल लिमिट है that is fifteen degree and female के लिए ट्वेंटी डिग्री, मतलब फीमेल को ज़्यादा रिलैक्सेशन है।
Then year normal, इसमें बात कही गई है कि बहरा नहीं होना चाहिए और किसी तरह का इशू नहीं होना चाहिए, बहना नहीं चाहिए। इसके बारे में मैं पूरी डिटेल एक अलग से सेपरेट वीडियो में बना दूंगा। और आपकी जानकारी के लिए मेडिकल से रिलेटेड मेरा एक वीडियो है नेवी का मेडिकल टेस्ट, उसमें ये सारी चीजें मैंने लगभग कवर की हुई हैं, जिसको देखने से आपको इन सब चीजों को भी समझने में बहुत आसानी रहेगी, क्योंकि मिलिट्री या पैरामिलिट्री का जो स्टैंडर्ड है मेडिकल का वो लगभग सेम ही है। Then कुछ जनरल स्टैंडर्ड, स्पीच जो है आपकी विदाउट इम्पेडिमेंट, कोई हकलाना नहीं चाहिए, स्टैमरिंग का मतलब हकलाना, तो ये सब कई सारी छोटी छोटी चीजें हैं, उसको आप देख लीजिए। Then candidate should not suffer from tachycardia. Tachycardia का मतलब होता है जिसमें हार्ट बीट जो है वो थोड़ा सा नॉर्मल से ज्यादा तेज धड़कता है, दिस इज टैकीकार्डिया का जो ये, अ, इमेज बोलिए। देन ब्रैडीकार्डिया, ब्रैडीकार्डिया इसका सीधा उल्टा है, इसमें नॉर्मल से स्लो होगा, ये ब्रैडीकार्डिया। एंड देन दूसरा, candidate should not suffer from hernia, ये हेमोराइड्स कई तरह की डिजीज है, वो सब नहीं होना चाहिए। देन टैटूज के बारे में कोई भी रिलीजियस सेंटिमेंट है उसको हर्ट नहीं करना चाहिए। एंड ये जैसे इंडियन आर्मी का जो स्टैंडर्ड है टैटूज को लेके वो होना चाहिए। लोकेशन कहाँ पे बनवा सकते हैं, तो ये नेवी का भी एक, अ, पिछला वीडियो मैंने रेडी किया, उसमें भी ये फोरआर्म के अंदर में इनर फोरआर्म जिसको बोलते हैं, फोरआर्म मतलब एल्बो से लेके जो आपकी रिस्ट है उसको फोरआर्म बोलते हैं, तो इनर साइड में ही अलाउ है। और यहाँ पे एक और इन्होंने क्लॉज मेंशन किया है कि केवल लेफ्ट वाले पे, क्योंकि राइट हैंड से आप सैल्यूट करते हैं तो इस वजह से राइट हैंड पे अलाउ नहीं है। ये सब चीजें मेंशन कर देख लीजिए। देन साइज जो है वो वन फोर्थ होना चाहिए आपकी एल्बो एंड हैंड से, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का हिस्सा का वन फोर्थ तक आप बना सकते हैं। देन मेल का ये चार्ट है, एवरेज बॉडी वेट किलोग्राम में, एज और आपकी हाइट, तो ये आपका हाइट वाला जो पार्ट हो गया, इतनी हाइट है, और ये जो पोर्शन है ये सब आपका एज है जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ये पूरा जो रो है एज का है और ये आपकी वेट का। मतलब एक एग्जांपल देखें, यदि कोई कैंडिडेट 18 से 20 एज, 22 एज है उनका बीच में और हाइट उनकी 156 है, ये मेल के लिए बात लागू हो रही है, तो उनका जो वेट है 44 से लेके 54 केजी के बीच में हो सकता है। और इसमें कुछ रिलैक्सेशन भी है, वो हम आगे देखेंगे। फीमेल का ये जो चार्ट है उसका, फॉर एग्जांपल 23 से 27 एज की बीच की एक फीमेल है जिनका हाइट 150 सेंटीमीटर है, तो उनका जो वेट है वो 37 एंड हाफ से लेके 45 एंड हाफ के बीच में हो सकता है। और इसमें जो रिलैक्सेशन है ये सबके लिए है कि जो पर सेंटीमीटर में आपका 0.7 मतलब लगभग 710 ग्राम ऊपर नीचे हो सकता है, या तो इंक्रीज हो सकता है या डिक्रीज हो सकता है। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि ये notification के मेन इन्फॉर्मेशन को लेके आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। यदि अभी भी आपने मेरे चैनल को एग्जाम इन्फॉर्मेशन के लिए, इंग्लिश के लिए, जीएस के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करके मुझे आप और एनर्जी दीजिए ताकि ऐसे ही बेहतरीन वीडियोज मैं आपकी तैयारी के लिए बना सकूं। Thank you so much for watching. Best wishes, get selected. जय हिंद।